हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगा एक फेमस टैबलेट के बारे में जिसका नाम है cyclopam. दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूं मेरे इस चैनल Medstudclass को Subscribe कीजिए, शेयर और लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, क्योंकि जब भी हम नई वीडियो बनाएंगे आपको नोटिफिकेशन मिलेगी ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस नहीं करोगे। तो दोस्तों cyclopam जो टैबलेट है उसके उससे पहले मैं आपको कंपनी के बारे में बताता हूँ। ये इंडोको जो कंपनी है, इंडोको रेमेडीज लिमिटेड, ये एक अच्छी कंपनी है और एक स्टैंडर्ड कंपनी मानी जाती है। इसके काफ़ी फेमस प्रोडक्ट्स हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, रिजल्ट्स अच्छे हैं और जब भी अच्छी कंपनी कोई दवा बनाती है डेफिनेटली उसके रिजल्ट्स भी अच्छे होते हैं और वो केयर लेती है जब भी कोई कंप्लेंट आता है तो। तो यहाँ पर देख सकते हो cyclopam जो एंटीस्पैज्मोडिक एनाल्जेसिक लिखा हुआ है। ये cyclopam बहुत फेमस और पुरानी ब्रांड है दोस्तों, काफी अच्छे से आप यहाँ पर देख सकते हो cyclopam लिखा हुआ है। जो इसके दो कंटेंट्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट, एक डाइसाइक्लोमिन और पैरासिटामोल। दोस्तों पैरासिटामोल तो आपको पता है कि पैरासिटामोल जो होता है वो बुखार के लिए यूज कर, यूज करते हैं, आ, या तो माइल्ड पेन जब भी होता है तो भी यूज होता है, लेकिन बुखार मेनली बुखार कम कर देता है। लेकिन दोस्तों डाइसाइक्लोमिन और एक कंटेंट है, यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी एम जी लिखा हुआ है। ये बच्चों में यूज नहीं करनी होती है, छोटे बच्चे मत यूज कीजिए, डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करें, खुद डोज ना चूज करें दोस्तों। तो दोस्तों डाइसाइक्लोमिन जो है एंटीस्पाज्मोडिक, एंटीस्पाज्मोडिक यानी क्या, जब भी आपकी आंत वगैरह जो रहती है अंदर, जिसको इंटेस्टाइन कहते हैं, इंटेस्टाइन जो रहती है वो अगर थोड़ा सा रोटेशंस कुछ घूम जाती है तो उससे क्या होता है, स्पैज्म हो जाता है। यानी मानो कि आपका पैर लचक गया खेलते वक्त, जैसे होता है ना खेलते वक्त फुटबॉल या क्रिकेट, जैसे सडनली पेन स्टार्ट हो जाता है, बहुत बुरा पेन होता है, वैसे ही इसमें जब पेन होता है पेट में, तो पेट में पेन स्टार्ट होता है जब इंटेस्टाइन, जब आंत जब रोटेशन हो जाती है, थोड़ी सूजन हो जाती है वहां पर और उससे काफी सारा पेन होता है। तो जब काफी सारा पेन होता है तो ये गोली काफी मदद करती है दोस्तों। दोस्तों लेकिन याद रखिए, पेन हर पेट का दर्द वही नहीं होता है, तो इसीलिए क्लिनिकली डॉक्टर को दिखाकर ही यूज करें, क्योंकि काफी सारे कॉजेस होते हैं, जैसे कि अपेंडिसाइटिस हो सकता है, या तो अपना यूरिन infection, किडनी स्टोन्स हो सकता है, एसिडिटी से पेन हो सकता है, और सारे काफी बहुत कॉजेस आते हैं, जैसे कि पैंक्रियाटाइटिस से भी हो सकता है, या तो कोई पस कलेक्शन हो, पस हो उसके अंदर, पेट के अंदर, तो भी बुखार या पेट दर्द होता है दोस्तों। लेकिन आपको डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करना है। जैसे कि मानो कि आप जर्नी में हो, सडनली पेन स्टार्ट हो गया है, तो ये बहुत हेल्प करेगी आपको। आ, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करें। ये दिन में कभी दो होती है या तीन होती है, डिपेंड करता है डॉक्टर की क्या सलाह है। इसे ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। अगर आपको इसकी एलर्जी है तो मत यूज़ करें, बेहतर रहेगा। और कंपनी जो क्वालिटी है बहुत अच्छी है और इसकी प्राइस 10 टैबलेट्स को आप हो जाएगी फोर्टी फाइव रुपीज़ में। ओके, तो बहुत सस्ती में मिल जाएगी और बहुत अच्छी टैबलेट है दोस्तों। ओके, तो बताइए आपको कैसा लगा यूज़ करके और का आपका एक्सपीरियंस क्या था, इसके साइड इफेक्ट्स। थोड़ी उल्टी हो सकती है या तो पेट दर्द कम नहीं हो सकता है क्योंकि दूसरा कॉज हो सकता है, इसीलिए डॉक्टर को देखा कर ही यूज़ करें। ओके दोस्तों, thank you so much.